हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आइए देखते हैं history का प्रैक्टिस सेट। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित सभी विषयों के प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अपने पिता की हत्या करके निम्नलिखित में से कौन गद्दी पर बैठा? ऑप्शन है बिंबिसार, शूरसेन, समुद्रगुप्त या फिर अजातशत्रु। तो अपने पिता की हत्या करके अजातशत्रु गद्दी पर बैठा था। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। अवंती का राजा कौन था? बिंबिसार, अवंतीपुत्र, अजातशत्रु या फिर चंड प्रघोत। तो अवंती का राजा चंड प्रघोत था। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। बुद्ध का जन्म किस वंश में हुआ था? लिच्छवी, शाक्य, नंदवंश या इनमें से कोई नहीं। तो बुद्ध का जन्म शाक्य वंश में हुआ था। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। अजातशत्रु के बाद मगध में किसका शासन स्थापित हुआ? शिशुनाग का, धननंद का, उदयन का या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अजातशत्रु के बाद मगध में उदयन का शासन स्थापित हुआ। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। औद्योगिक क्रांति निम्न में से किस देश में सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी? फ्रांस में, इंग्लैंड में, इटली में या फिर रूस में। तो औद्योगिक क्रांति निम्न में से इंग्लैंड देश में सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप समाज में कौन सा वर्ग उत्पन्न हुआ? बुद्धिजीवी वर्ग, माध्यम वर्ग, पूंजीपति वर्ग या फिर कृषक वर्ग। तो औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप समाज में पूंजीपति वर्ग उत्पन्न हुआ। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। किस आविष्कार ने कपास उद्योग को बढ़ावा देने में मदद की? फ्लाइंग शटल, हस्तकरघा, वाटर लूम या फिर पावर लूम। तो फ्लाइंग शटल ने कपास उद्योग को बढ़ावा देने में मदद की। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। राजा को मंदिर का धन जब्त कर देना यानी लेना चाहिए, यह कथन किसका है? सेलुकस, कौटिल्य, मेगास्थनीज या फिर भरथरी का। तो राजा को मंदिर का धन जब्त कर लेना चाहिए, यह कथन कौटिल्य का है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। भारत अरब नहीं है, इसे दारुल इस्लाम में परिवर्तित करना व्यवहारिक रूप से संभव नहीं है, यह कथन किससे संबंधित है? तो यह कथन इल्तुतमिश से संबंधित है। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा।
मेटरनिख कहाँ का चांसलर था? जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांसा या फिर इटली? तो मेटरनिख ऑस्ट्रिया का चांसलर था। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। फ्रांस की क्रांति का प्रमुख कारण क्या था? गिरफ्तारी पत्र, निरंकुश शासन, मनसबदारी प्रथा या फिर प्रजातंत्र शासन। तो फ्रांस की क्रांति का प्रमुख कारण निरंकुश शासन था। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्रांस में किस शासक वंश की स्थापना वियना कांग्रेस के द्वारा की गई थी? बूर्बों वंश, जार शाही, आलिया वंश या फिर हैप्सबर्ग। तो फ्रांस में बूर्बों वंश शासक वंश की स्थापना वियना कांग्रेस के द्वारा की गई थी। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। गार्डन सिटी की अवधारणा किसने विकसित की थी? नेपोलियन ने, विलियम ने, एबेनेजर हावर्ड ने या फिर हासमान ने? तो गार्डन सिटी की अवधारणा एबेनेजर हावर्ड ने विकसित की थी। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन भारतीय किसान यूनियन के नेता थे? चौधरी चरण सिंह, मोरारजी देसाई, जयप्रकाश नारायण या फिर महेंद्र सिंह टिकैत। तो निम्नलिखित में महेंद्र सिंह टिकैत भारतीय किसान यूनियन के नेता थे। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। मैरी बाल्डी पेशे से क्या था? जमींदार, किसान, नाविक या फिर सिपाही। तो गैरीबाल्डी पेशे से नाविक था। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई? ऑप्शन है अठारह सौ चौंसठ ईस्वी, अठारह सौ छियासठ ईस्वी, अठारह सौ सत्तर ईस्वी या फिर अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी। तो फ्रैंकफर्ट की संधि अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। साम्यवादी घोषणा पत्र कब प्रकाशित हुआ? अठारह सौ सत्तर में, अठारह सौ चौंसठ में, अठारह सौ इकहत्तर में या फिर अठारह सौ तीस में। तो साम्यवादी घोषणा पत्र अठारह सौ चौंसठ में प्रकाशित हुआ। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। मैमथ पूर्वज हैं घोड़े के, आदि मानव के, कुत्ते के या फिर हाथी के। तो मैमथ जो है वह हाथी के पूर्वज हैं। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
पानीपत का तीसरा व अंतिम युद्ध कब हुआ? सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में, सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में, पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में या फिर पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। तो पानीपत का तीसरा व अंतिम युद्ध पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। विक्रमशिला विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था? देवपाल, धर्मपाल, शशांक या फिर हर्षवर्धन। तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय का संस्थापक धर्मपाल था। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। सिकंदर ने जब भारत पर आक्रमण किया उस समय मगध का शासक कौन था? शिशुनाग, नंद, मौर्य या फिर हर्यक। तो सिकंदर ने जब भारत पर आक्रमण किया उस समय मगध का शासक नंद था। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस ग्रीक शासक को चंद्रगुप्त मौर्य ने हराया? डेरियस, सेल्यूकस, मेगास्थनीज या फिर अलेक्जेंडर। तो निम्नलिखित में से सेल्यूकस शासक को चंद्रगुप्त मौर्य ने हराया था। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। वैदिक काल में सामाजिक विभाजन का आधार था जन्म, संपत्ति, धर्म या फिर व्यवसाय। तो वैदिक काल में सामाजिक विभाजन का आधार व्यवसाय था। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। दिव्य जीवन संघ के संस्थापक कौन थे? मदर टेरेसा, रामकृष्ण परमहंस, स्वामी शिवानंद, स्वामी विवेकानंद। तो दिव्य जीवन संघ के संस्थापक स्वामी शिवानंद थे। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। सात पैगोडा के नाम से प्रसिद्ध पत्थर काट कर बनाए गए मंदिर बनाने वाले थे चालुक्य, चोल, राष्ट्रकूट व पल्लव। तो सात पैगोडा के नाम से प्रसिद्ध पत्थर काट कर बनाए गए मंदिर बनाए गए मंदिर बनाने वाले पल्लव थे। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित तमिल विद्वानों में से कौन राजवंशी था? कंवर, एलंगो, सुब्रमण्यम, तिरुवल्लुवर। तो निम्नलिखित तमिल विद्वानों में से एलंगो राजवंशी था। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। बीरबल का असली नाम था चंद्रसेन, ताराचंद, महेश दास या फिर मोहम्मद असलम। तो बीरबल का असली नाम महेश दास था। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा।
भारत में खरोष्टी लिपि को किसने स्थापित किया? चीनियों ने, यूनानियों ने, कुषाणों ने या फिर ईरानियों ने? तो भारत में खरोष्टी लिपि को ईरानियों ने स्थापित किया था। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। स्वर्ण मंदिर किससे संबंधित है? बौद्ध धर्म से, हिंदू धर्म से, जैन धर्म से या फिर सिख धर्म से? तो स्वर्ण मंदिर सिख धर्म से संबंधित है। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। खालसा पंथ के संस्थापक कौन थे? गुरु गोबिंद सिंह, गुरु नानक देव, गुरु हरगोबिंद या फिर गुरु तेग बहादुर। तो खालसा पंथ के संस्थापक गुरु गोबिंद सिंह थे। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। दिल्ली के अंतिम मुगल बादशाह कौन थे? फर्रुख सियार, औरंगजेब, बहादुर शाह जफर या फिर मोहम्मद शाह। तो दिल्ली के अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर थे। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। चोल राजाओं ने किस वर्ष को संरक्षण प्रदान किया? शैव धर्म, जैन धर्म, बौद्ध धर्म या फिर वैष्णव धर्म। तो चोल राजाओं ने शैव धर्म को संरक्षण प्रदान किया। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। यादव सम्राटों की राजधानी कहाँ थी? वारंगल, द्वार समुद्र, देवगिरी या फिर कल्याणी। तो यादव सम्राटों की राजधानी देवगिरी थी। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। सिंध का बाग या मृतकों का टीला हड़प्पा सभ्यता के किस पुरास्थल को कहा जाता है? ऑप्शन है कालीबंगा, लोथल, हड़प्पा या फिर मोहनजोदड़ो। तो सिंध का बाग यानी मृतकों का टीला हड़प्पा सभ्यता के मोहनजोदड़ो को कहा जाता है, यानी ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। कांग्रेस की स्थापना ब्रिटिश सरकार की एक पूर्व निश्चित गुप्त योजना के अनुसार की गई। यह किस पुस्तक में लिखा गया है? तो यह इंडिया टुडे पुस्तक में लिखा गया है। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाए। अगला प्रश्न देखते हैं। ऐसा कौन सा प्रथम सूफी साधक था जिसने अपने आप को अनलाहक घोषित किया था? तो यह मंसूर हल्लाज थे। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। अष्ट दिग्गज निम्न में से किस राजा से संबंधित थे? यशोवर्मन, राजेंद्र प्रथम, शिवाजी या फिर कृष्णदेव राय। तो अष्ट दिग्गज सॉरी अष्ट दिग्गज जो है वह कृष्णदेव राय राजा से संबंधित थे। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। जैन साहित्य को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? बखार, ग्रंथ, आगम या फिर निगम। तो जैन साहित्य को आगम नाम से जाना जाता है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। मुगल बादशाह अकबर से वैवाहिक संबंध स्थापित करने वाला राजपूत राजवंश था, तो वह कछवाहा था। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। लॉर्ड वेलेसली को सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार था दौलत राव सिंधिया, रघुजी भोसले, पेशवा बाजीराव सेकंड या इनमें से कोई नहीं। तो लॉर्ड वेलेसली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार पेशवा बाजीराव सेकंड था। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगला प्रैक्टिस सेट देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।